तो फ्रेंड्स आज हम लोग एक नया चैप्टर पड़ेंगे जिसका नाम है आहाउस इस नौर होम और इसके राइटर है जैन गुडी सो भाई यह बड़ा यजीब नाम है जैन गुडी सो हाँ भाई है तो पर क्या करें वैसे हमें याद तो कर नहीं पड़ेगा और इस चैप्टर का नाम भी कुछ जादा ही अजीब है अगर आप हिंदी करोगे तो कुछ समझ नहीं आएगा मैं आप लोगों को बता दूगी इस चैप्टर में एक चैलेंजिस दिये हुए है टीनेजर को जिस फेस करने पड़ते हैं और प्रॉब्लम्स जो हमें आती हैं यह काफी इंटरस्टिंग चैप्टर है तो चलिए देखते हैं और पिछले स्कूल में वो अपनी क्लास के हैड़ थे और यहां आकर वो सबसे जूनियर हो चुक है तो उन्हें इस बात का भी डर था कहीं उन पर रैगिंग ना हो और उनका जो यह स्कूल था नहीं रहता है था उनके प्रिवेस स्कूल से उनके टीचर उनक पूर्षा का काफी जादा आरी तो एक दिन क्या होता है कि संडे को आफ्टरनून के टाइम जैन टाइनिंग टेबल पर बैट कर अपना होमवक कर रहे होते हैं वो काफी जादा ठंड से भरा दिन होता है तो उनकी मॉम कुछ चिमनी में वुड्स डाल कर फायर को रिकनफिगर कर रही होती है और उनकी रेट टेबी कैट हमेशा की तरह उनके पास ही बैठी होती है जहांपर वो काम कर रहे होते हैं उनकी टेबल पर और वो कभी भी उनसे दोर नहीं रहती है वो बताते हैं कि उनने एक बार उसे रेस्क्यू किया था जब वो किटन थी और कैसे पता नहीं पर उस cat को पता है कि उन्होंने उसकी life बचाई है और वो हमेशा एक दूसरे से बहुत ही ज़ादा प्यार करते थे तो जैन जब अपना homework कर रहे होते हैं तो उन्हें बहुत ही अजीब सी smell आती है और वो देखते हैं कि उनकी घर की ceiling से बहुत ही ज़ादा धुआ निकल रही है उससे पहले कि वो कुछ समझ पाते वो लोग भार भागने की कोशिश करते हैं कि एक मिनट के अंदर अंदर पूरे घर में धुआ ही धुआ हो जाता है और धिकना भी मुश्किल हो जाता है जैन और उसकी मोम कैसे ना कैसे करके घर से बहार निकलते हैं और फ्रंट यार्ड में आकर खड़े हो जाते हैं कि तब ही जैन दोड़ कर अपने नेबर के घर जाता है फायर डिपार्टमेंट को कॉल करने के लिए कि तब ही वो देखते हैं कि उनकी मोम दोड़ती हुई वापिस से घर के अंदर जा रही है और वो मना करना चाते हैं पर वो जानते हैं उनकी मॉम क्या लेने जा रही थी उनकी मॉम एक मैटल का बॉक्स लेकर आती हैं जिसमें घर के सभी important documents रखे होते हैं इसी बीच जैन अपने पडोसियों के घर से fire brigade को phone कर देते हैं और वापिस आकर देखते हैं कि उनकी मॉम दोड़ते हुए वापिस से घर के अंदर जा रही होते हैं इस बार वो मॉम को रोकना चाते हैं और वो कहते हैं मॉम नो पर उनकी मॉम बिना कुछ सुने चली जाती हैं इस बार यह जानते हैं कि उनकी मॉम क्या लाने वाली थी उनकी मॉम उसके फादर मर चुके थे तो उसकी letters और images को नहीं खोना चाती थी और उनकी memories को रखना चाती थी इस बार जैन अपनी मॉम के पिछे दौडने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि एक बड़ा हाथ उन्हें रोक लेता है और देखते हैं अपने आसपास कि वहाँ पर fire brigade की पूरे team आ चुकी और एक fire brigade का आदमी उन्हें रोक के खड़ा है वो कैसे भी करके उससे छूटना चाते थे और चाते थे कि वो दोड़ कर अपनी मॉम के पास जाएं वो उसे पर चलाता है और कहता है कि तुम जानते हो क्या मेरी मॉम अंदर है वो मुसीबत मैं मुझे जाना होगा पर fire department वाले जानते थे कि यह बच्चा है और अगर इसे हम छोड़ेंगे तो यह वापिस दोड़ कर अंदर चला जाएगा तो वो लोग उसे उठा कर अपने ट्रक के अंदर ले जाते हैं जहां पर उसे रख देते हैं और कहते हैं कि तुम हरी मॉम को हम लेकर आते हैं उसके बाद fire department के लोग अंदर जाते हैं और उसकी मॉम को बहार लेकर आते हैं उसकी मॉम के हाथ में वही बॉक्स होता है जिसके अंदर जैन के फादर की images और letters होते हैं जैन की मॉम को डीजीने सफील हो रहा होता है क्योंकि उन्होंने घर के अंदर काफी जादा smoke इनहेल कर ली होती है सो सभी fire department के लोग उन्हें उठा कर ट्रक में ले जाते हैं और oxygen mask पहनाते हैं उसके बाद जैन अपनी मॉम को हग करते हैं और कहते हैं मॉम आपको अंदर जाने की क्या जरूरत थी मैं पता है कितना डिल गया था सो फाइनली पांच गंटे तक chemical और water छिड़कने के बाद वहाँ पर उनके घर की आग बुझ जाती है आग बुझने के बाद जैन को याद आता है अरे मेरी cat कहां है वो तो मेरे साथ ही टेबल पर थी फिर वो उसे आसपास काफी जगा पर ढूंडते हैं आसपर उसमें पूछते हैं ढूंडते हैं पर उनकी cat कहीं भी नहीं मिलती है फिर जैसे ही वो घर के अंदर जाने लगते हैं अपनी cat को ढूंडने के लिए तो fire department के एक आदमी उन्हें रोक देता है और कहता है कि अभी तुम अंदर नहीं जा सकते अभी अभी हमने आग बुजाई है और यहां पर काफी chemicals होंगे और ना जाने कौन सा pillar cup गिर पड़े तो तुम अभी नहीं जा सकते हैं जैन और उसकी mom के पास कोई और option नहीं था तो वो लोग अपने grand parents के घर जाते हैं उस night stay करने के लिए अगले दिन Monday होता है as usual जैन को सकूल जाना होता है जैन अपनी mom से request करते हैं कि वह आज सकूल ना जाएं तो क्या होगा उनकी mom उन्हें force करती हैं कि तुमें सकूल जाना है पर जैन देखते हैं कि उनके पास ना तो सूज है ना ही सकूल uniform है और ना ही bag है और ना ही कोई home work है सब कुछ उनका fire में जल चुका था तो उन्हें वैसे ही सकूल जाना काफी अजीब लग रहा था क्योंकि उनके पास चर्च की blue dress थी जो उन्होंने पहले wear करी हुई थी जब Sunday को जब वो चर्च गए थे और उन्होंने tennis shoes borrow किये थे अपनी aunt से उनके case में भी news बहुत ही जल्दी spread हो जाती है जैसे कि सभी cases में होती है Zen कहते है bad news पहले फैलती है उनके सभी classmates, उनके teachers सभी को बात पता चल जाती है और सभी उनसे ऐसे अजीब सब behave करते है Zen को ऐसा मैसूस होता है कि सारी गलती उन्हीं की हो Zen अपने school से घर आते वक्त सोचते हैं कि मैं अपने घर को देखता हुआ चलता हूँ तो वो देखते हैं कि वहाँ पर सब कुछ destroy हो चुका है और वहाँ पर जितनी भी चीजे बची थी वो chemical से destroy हो चुकी है जो चीजे बची थी वो सिर्फ थे important documents जो उनकी mom ने heroically rescue किये थे वो कहते हैं उनकी mom उन्हें जल्दी से घर से बाहर ले आती है और अब उन लोगों को एक नया घर चाहिए था क्योंकि उनका घर पूरी तरह से जल चुका था उन्हें अपने grandparent से borrow करनी पड़ती है money क्योंकि उनके पास credit cards नहीं होते cash नहीं होते और कोई identification भी नहीं होती जिससे वो bank से withdraw कर सके अपने पैसे क्योंकि सब कुछ smoke में जल चुका था जैन और उसकी mom एक apartment rent पर लेते हैं और वो लोग वहाँ पर रहते हैं so next day जब जैन school जाते हैं तो देखते हैं कि उनकी classmates उनके साथ और भी जादा अजीब behave कर रहे थे जब वो gym के लिए ready हो रहे होते हैं तब सभी लोग उनके आसपास घुम रहे होते हैं और कहते हैं जल्दी करो जल्दी करो जैन कहते हैं मैं समझ गया कि वो लोग shop करना चाते थे उसके बाद जैन जब अंदर जाते हैं तो देखते हैं कि एक बड़ी सी टेबल है और उस पर सारी उनके लिए समान रखा हुआ है हर टाइब का समान सारी school supplies, notebooks, different cloths, jeans, tops, sweatsets तो देखते हैं कि ये तो Christmas की तरह है उनको सब gift देते हैं और वो काफी ज़्यादा emotional हो जाते हैं people जो उनसे कभी बात नहीं करते थे वो उनसे आके मिलते हैं और उन्हें अपने घर पर invite करते हैं काफी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और finally वो school में पहली बार अपने new friends बनाते हैं nearly one month के बाद जब वो अपने friends के साथ बैठे हुए होते हैं और discuss कर रहे होते हैं कि उनका new bedroom कैसा दिखेगा तभी उन्हें पीछे से आवाज आती है क्या ये तुभारी है जब वो पीछे मुड़कर देखते हैं तो उन्हें अपनी आखों पर यकीन नहीं होता एक woman उनकी red tabby cat को पकड़े हुए खड़ी होती है वो उसे देखते ही खुश हो जाते हैं और उनके हाथों से छीन लेते हैं cat के caller पर जैन के घर क्या phone number था पर वो fire की वज़े से destroy हो चुका था तो लेड़ी को काफी दिक्कत आई उसे ढूड़ने में जैन फिर से याद करते हैं अपने पुराने time को कि जब उनके पास कोई friends नहीं थे उनकी cat भी जा चुकी थी उनका घर भी जल चुका था और अब के time को जब उनके पास new friends हैं उनकी cat भी वापिस आ चुकी है और उनके पास अब सब कुछ है वो वापिस से life में participate करना शुरू कर देते हैं और अपनी सभी पुरान नी बातों को भूल जाते हैं और उनकी सारी चीज़े ठीक हो जाती हैं और वो काफी ज्यादा happy life जी रहे होते हैं और यहीं happy ending के साथ हमारा chapter खतम हो जाता है भाई यार भाई यार तुने कैसी स्टोरी सुना यार बहुत रोना आया और शुक्रें happy ending मेरी तो हमेंशे बैड एंडिंग होती है I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई